समय बहुत ही कीम्टी होता है समय का अत्यधिक महत दो है कभी भी समय बरबाद नहीं करना चाहिए आलस क्या होता है ये भूल जाईए क्योंकि समय के आगे किसी की भी नहीं चल दी एक बार जो समय चला जाता है तो दोबारा नहीं लाया जा सकता इसलिए समय का विशेश ध्यान रखना चाहिए किसी भी काम को बनता हुआ देखने के लिए पहले उस काम के बारे में आपको सोचना पड़ेगा फिर उस काम को बनाने के लिए आपको समय चाहिए होगा इसलिए हर काम का एक समय होता है उसी समय उस काम को कर लेना उचित होता है बाद में हमेशा मौका मिले यह जरूरी नहीं होता आज से, अभी से, इसी वक्त से यहाँ मन में ठान लीजे कि मुझे हर काम को जल्द से जल्द करना होगा तभी मैं समय पर हर काम कर पाऊँगा किसे भी कारे को कल पर छोड़ने की आदत बदलनी होगी बलकि आज के कारे को अभी, इसी वक्त करने पर जोड़ डाले फिर निश्चित ही आप हर काम को समय पर करने लग जाओगे हर एक पल कीमती होता है इसलिए समय को बरबाद करना सही नहीं आपको कभी भी खाले नहीं बैठना है दिन भर अपने आप को व्यस्त रखना होगा व्यस्त भी अच्छे काम के लिए करना चाहिए न किसी जूल की बातों में अपने आप को व्यस्त करना चाहिए इधर उधर घूमना या मस्ती करना वो भी हर वक्त या उचित नहीं यदि आपके पास बहुत पैसा है तो कभी भी किसी कम पैसे वाली का या किसी करीब का मज़ाग मत उड़ाना क्योंकि समय बदलते देर नहीं लगती समय समय की बात होती है आज और कल का फरक होता है अगर आपको कही पे असफलता मिल रही हो तो आप इस पर चिंदन कीजिए कि कही कलती आपसे तो नहीं हो रही आप समय बर्बात तो नहीं कर रही अगर आप समय बर्बाद नहीं कर रही है फिर भी हमेशा आपके लिए सफल होना मुश्किल हो जाता है तो निश्चित हो जाए आपकी इसमें कोई गल्टीन नहीं है आप अपनी कोशिश जारी रखे सही समय आने पर आपको सफलता मिलने लगेगी अगर कुछ बुरा हो भी जाता है तो घबराएं नहीं बलकि मुसिबतों का सामना करने के लिए हमेशा तयार रहे आज नहीं तो कल आपका भी समय जरूर आएगा तब आपके सारे गम दूर हो जाएंगे बस आप ही की चर्चा होने लगेगी परन्तु उस वक्त जब आपका समय चल रहा होगा तब भी आपको यह जरूर ध्यार में रखना चाहिए कि समय बदलने में देर नहीं लगती इसलिए अपनी सफलता से उस वक्त भी अपने आपको सरवच इंसान समझने की गल्दी ना करे और अपनी सफलता के मताले अपनी सफलता की गल्दी बदली की यह जपा चाहिए